हेलो दोस्तों, स्वागत है Unique Medicine की एक और नई वीडियो में। तो गाइज़ आज इस वीडियो में हम टैबलेट डॉक्सीवेस्ट की बात करेंगे, जिसके अंदर डॉक्सीसाइक्लिन हाइड्रोक्लोराइड और लैक्टिक एसिड बैसिलस टैबलेट होते हैं, जो कि एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने वाली मेडिसिन होती है। तो गाइज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरह से इस मेडिसिन का पैक आता है और आठ टैबलेट इसके अंदर निकलते हैं। डॉक्सी बेस्ट के नाम से आपको मिलते हैं और Alto health care private limited इसको बनाते हैं। तो दोस्तों इस मेडिसिन के अगर हम यूज़ देख लें, इसके फ़ायदों की बात करें कि इसके क्या-क्या यूज़ होते हैं, क्या फ़ायदे होते हैं या डॉक्टर इसका कहाँ पर मरीज़ को यूज़ कराते हैं। तो गाइज़ ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने वाली मेडिसिन होती है, यानी जिनको बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, जैसे कि बात कर लें अगर किसी मरीज़ को एकने हुए हैं, एकने की प्रॉब्लम है, इसके साथ ही निमोनिया है और साथ में लंग्स का इन्फेक्शन है, मरीज़ को फेफड़ों में इन्फेक्शन हुआ है। इसके अलावा ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस की समस्या मरीज़ को होती है, श्वास नली का इन्फेक्शन हो जाता है। इसके साथ ही गाइज़ अगर गोनोरिया जैसी समस्या हो जाती है तो इसके लिए काफ़ी अच्छा होता है। दोस्तों ये सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर किसी को आई इन्फेक्शन हुआ है, आँखों के इन्फेक्शन में फ़ायदेमंद है। गम्स इन्फेक्शन है, अगर किसी को मसूड़ों का इन्फेक्शन हो रहा है तो उसमें फ़ायदा करती है। और इसके अलावा गाइज़ इंटेस्टाइन, आंतों का अगर इन्फेक्शन है तो इसमें भी काफ़ी फ़ायदा करती है। और इसके अलावा यूटीआई यानी कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को ठीक करती है। दोस्तों यूटीआई में भी काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट होते हैं इसके, जैसा कि यूटीआई में जो है यूरेटर वगैरह इन्फेक्टेड हो जाते हैं, ब्लैडर इन्फेक्टेड हो जाता है, तो इसके इन्फेक्शन को ठीक करती है। जलन के साथ पेशाब आना, बूंद बूंद करके पेशाब आना, ऐसी समस्या को ठीक करती है। तो दोस्तों ये इस मेडिसिन के काम होते हैं। इसके अलावा ये पेन को रिड्यूस करती है, अगर किसी को पेन है तो पेन को भी ख़त्म करती है, और पेन और स्वेलिंग हो रही है इन्फेक्शन की वजह से तो इसको भी दूर करती है। तो अगर किसी को पेन और इन्फ्लामेशन होता है ड्यू टू इन्फेक्शन तो इसको क्योर करती है। तो दोस्तों ये हीलिंग प्रोसेस के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है, हीलिंग प्रोसेस में काफ़ी हेल्प करती है। तो इस तरह से इस मेडिसिन के बहुत सारे फ़ायदे हैं जो मरीज़ को मिल जाते हैं। दोस्तों इस मेडिसिन के ये हमने फ़ायदे जाने, अब हम बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की कि इस मेडिसिन को क्या साइड इफ़ेक्ट आते हैं अगर कोई लेता है तो। मेडिसिन को लेने के बाद में अगर मरीज़ को स्टमक पेन हो जाता है, पेट में दर्द रहता है या फिर स्टमक अपसेट हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में इसको ना लें। इसके अलावा अगर नोज़िया वॉमिटिंग होता है और इसके अलावा जो है फोटो सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम होती है, तो ऐसी कुछ समस्याएं हैं जो कि मरीज़ को होती हैं, तो उस कंडीशन में इसका सेवन ना करें गाइज़। इसमें आप जो है डॉक्टर को तुरंत इन्फॉर्म करें और उनको बताकर जो है आगे का ट्रीटमेंट लें।
तो ये आपको ध्यान रखना है। तो इस मेडिसिन को लेते समय एक्सपर्ट की कुछ एडवाइस रहती है कि जब भी आप इसका सेवन करते हैं तो एक्सपर्ट क्या कहते हैं कि गाइज़ सबसे पहले तो आपको हमेशा एक फ़िक्स टाइम पर लेना है इसको, जैसे डॉक्टर ने जो टाइम आपको दिया है उस फ़िक्स टाइम पर लेने की कोशिश करें। इसके अलावा खाने के बाद लें, खाने के एक घंटा या आधा घंटा बाद आप जो है ले सकते हैं, आफ्टर मील आपको लेनी होती है। इसके अलावा आप जो है अल्कोहल कंज्यूम ना करें, तो डोंट कंज्यूम अल्कोहल, बिल्कुल भी आपको अल्कोहल वगैरह नहीं लेना है, वरना जो है मेडिसिन के साथ साथ वरना आपको खून की उल्टी हो सकती है, ये काफ़ी नुकसान भी हो सकता है। इसके अलावा अगर आपकी कोई किडनी या लीवर की कोई प्रीवियस मेडिकल हिस्ट्री रही है या फिर आपका कोई मेडिकेशन चल रहा है या फिर हार्ट से रिलेटेड कोई मेडिसिन चल रही है, तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करें, उनको पहले बता दें कि सर मेरी इस तरह के मेडिकेशन चल रहे हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग लेडी हैं, अगर आप दूध पिलाने वाली माताएं हैं, बहनें हैं, या फिर जो प्रेगनेंसी प्लानिंग कर रही हैं या प्रेग्नेंट हैं, तो बिल्कुल भी इसको खुद से ना लें, स्ट्रिक्ट अवॉइड करें। इसके अलावा ड्राइविंग वगैरह करते हैं, अगर आपको जो है आलस होता है, सुस्ती होती है, तो ड्राइविंग ना करें इस कंडीशन में। और इसको जो है सेम टाइम पर एवरी डे जब तक आपकी डोज और ड्यूरेशन रहती है उस सेम टाइम पर आपको जो है लेना होता है, तब आपको जो है काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट मिलते हैं। दोस्तों इसके अलावा अपने आप को हाइड्रेट रखें, पानी ज़्यादा पिए इस मेडिसिन के सेवन के साथ साथ, और डोज़ को जो है बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अगर स्किप हो जाती है तो तुरंत अगली डोज़ जो छूट जाती है उसको तुरंत लें जैसे ही आपको याद आता है। तो ऐसी कुछ बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। तो गाइज़ इस तरह से जब आप सारी बातों को फॉलो करते हैं, अपने डॉक्टर की बताई गई मात्रा में दवाई लेते हैं और सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हैं, तो आपकी समस्या भी जल्दी जल्दी ठीक होने लगती है और आप पूरी तरह से स्वस्थ हो जाते हैं। दोस्तों यहाँ इसका कंपोजिशन रहता है, हंड्रेड एम जी के टैबलेट रहते हैं guys, lactic acid bacillus thirty millions होते हैं इसके अंदर में, और यहाँ पर रेड स्ट्रिप मेंशन है, डॉक्टर की सलाह से ली जाएगी। और इसके अलावा गाइस अगर हम इसके एम आर पी की बात कर लें तो थर्टी फाइव रुपीज़ में आपको ये आठ टैबलेट मिल जाते हैं। तो इन्हीं विशेष के साथ आप और आपकी फैमिली सेफ रहे गाइस। वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलेंगे आपसे फिर एक नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।